हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं अंडा करी की रेसिपी। तो इसको हमने कैसे बनाया है आप लोगों के साथ हम पूरा शेयर करने वाले हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए, हमने आठ अंडे ले लिए हैं और हमने इनको बॉईल भी कर लिया है। बॉईल करने के बाद हम इसका छिलका उतार लेंगे। छिलका उतारने के बाद हम इसमें कांटे वाली चम्मच से अंडे में छेद कर लेंगे। अगर हम छेद नहीं करेंगे तो जब हम अंडे को फ्राई करेंगे तो ये अंडा फट सकता है, जिससे हम जल भी सकते हैं। तो इसलिए छेद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप चाहें तो कांटे वाली चम्मच से करें या किसी लकड़ी से, किसी भी तरह से आप इसमें छेद कर सकते हैं। तो ये हमने सभी अंडों में छेद कर लिए हैं और हमने लिए हैं दो बड़े प्याज, छः हमने हरी मिर्च ली है और अदरक लहसुन का पेस्ट भी हमने ले लिया है। तो देखिए, हमने गैस को भी ऑन कर दिया है। गैस पे हम कढ़ाई रखेंगे। जब कढ़ाई हमारी गर्म हो जाएगी तब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। अगर आप सरसों का तेल नहीं डालना चाहती हैं तो आप रिफाइंड या देसी घी में भी इस सब्ज़ी को बना सकती हैं। तो मैंने सरसों का तेल लिया है और जब ये तेल हमारा गर्म हो जाएगा तब हम एक एक करके सभी अंडे इसमें डाल देंगे और इनको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते रहेंगे। गैस का फ्लेम हम बहुत तेज़ नहीं रखेंगे, इसको हम ढककर पकाएँगे क्योंकि ये फट जा, इनके फटने का भी डर है, इसलिए हम ढक्कन लगाकर पकाएँगे और इसको थोड़ी देर के बाद पलट देंगे। इसी तरह पलट पलट के हम इन अंडों को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते जाएँगे। अंडे हमारे पक चुके हैं, गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। निकालने के बाद जो हमारी कढ़ाई में तेल बचेगा इसी तेल में हम सब्जी छौंकेंगे और हम एक्स्ट्रा तेल नहीं लेंगे, अलग से इसमें तेल नहीं डालेंगे। इतनी इतनी तेल में हमारी सब्जी अच्छे से पक जाएगी। तो अब हम इसमें डाल देंगे। तेज़ पत्ता डाला है हमने, काली मिर्च डाली है, लौंग डाली है। तो दो लौंग हमने ली है, चार से छः काली मिर्च हमने ले ली है और दो तेज़ पत्ते हमने डाल दिए हैं। ये हमारा तेज़ पत्ता और लौंग अच्छे से पक जाएगी तो हम इसमें डाल देंगे कटे हुए प्याज और हरी मिर्च। तो देखिए, हरी मिर्च हमने छोटा नहीं किया है, दो टुकड़े किए हैं सिर्फ हरी मिर्च के। और इस तरह से हम इसको पका लेंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट भी हम इसी में डाल देंगे और अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम भूनते जाएँगे। जब प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तभी हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले में हमने बहुत ज़्यादा कुछ नहीं लिया है, हमने दो चम्मच लिए है धनिया और आधा चम्मच हमने गरम मसाला लिया है। गरम मसाला हमारा बहुत तेज़ है तो इसलिए हमने आधा चम्मच लिया है और एक पैकेट हमने एवरेस्ट का मीट मसाला भी डाला है और हमने एक चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ी सी हमने लाल मिर्ची डाली है क्योंकि इसमें हमने हरी मिर्च पहले से ही डाल दी है। हरी मिर्च हमारी थोड़ा तीखी है तो इसलिए हमने लाल मिर्च भी कम डाली है। और इसके बाद हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको तेल छोड़ने तक पकाते रहेंगे। जब तक इसमें तेल ना छूटने लगे तब तक हम पकाएँगे। तो अभी हमारा मसाला पक रहा है।
किसी भी सब्ज़ी में अच्छा टेस्ट लाने के लिए फ्रेंड्स मसाला का पक जाना बहुत ज़रूरी होता है। जब आप मसाले को अच्छे से पकाएँगी तो सब्ज़ी में स्वाद भी ज़्यादा आता है। तो इसलिए मसाले को बहुत अच्छे से पकाना है। तो देखिए मसाले से तेल भी निकलने लगा था तो अब हमने इसमें टमाटर भी ऐड कर दिया है। और टमाटर गलने के लिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि हमारा टमाटर अच्छे से गल जाए और सब्ज़ी से तेल भी निकलने लगे। तो अब हम इसमें नमक डाल देंगे और थोड़ी देर तक इसको ऐसे ही पकाते रहेंगे। टमाटर हमारा जल्दी गल जाए तो इसके लिए हम थोड़ी देर के लिए इसको ढक कर पकाएँगे ताकि ये मसाला जो है हमारा जल्दी से पक जाए और टमाटर भी गल जाए। तो हमने इसको ढक दिया है और दो मिनट के बाद हम ढक्कन को फिर से उठा लेंगे और ठीक से चला देंगे ताकि हमारे बर्तन में मसाला चिपक ना जाए और जल ना जाए। इसका हमें बहुत ध्यान रखना है। तो अब आप देख सकते हैं कि ये मसाला हमारा पूरी तरह से पककर रेडी हो गया है, टमाटर भी हमारा गल गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अंडे। जो अंडे हमने फ्राई किए थे वही अंडे हम सब्जी में डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए अंडे और मसाले एक साथ भूनते जाएँगे। तो अभी इसमें से भी तेल निकलना बाकी है, तो अभी हम इंतज़ार करेंगे, जब तेल निकलना शुरू हो जाएगा तभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो दो मिनट हम ऐसे ही अंडों को भी भून लेंगे इसी तेल में। तो देखिए कलर इसका बिल्कुल चेंज हो चुका है और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो इसकी ग्रेवी आप अपने स्वाद अनुसार रख सकते हैं। अगर आप इसकी ग्रेवी पतली चाहते हैं तो पानी थोड़ा ज़्यादा ऐड कर दीजिए और अगर इसको आप गाढ़ा बनाना चाहते हैं तो पानी कम डालिए। तो हमें थोड़ा ग्रेवी इसकी थोड़ा सा पतली चाहिए तो हम पानी थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे। तो अगर आप चाहें तो इसमें कम पानी भी रख सकती हैं। तो ये देखिए हमने पानी ऐड कर दिया है और इसको ढक्कन लगाकर हम पाँच मिनट ऐसे ही पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन को उठा लेंगे। तो देखिए हमारी ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है, मसाले हमारे अच्छे से पक भी चुके हैं। तो ये हमारे लिए इतनी ग्रेवी काफ़ी है। तो अब हम इसको बहुत ज़्यादा सूखा नहीं करेंगे और हम गैस को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अंडा करी हमारी बनकर तैयार है। अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। आप इसको गर्मा गर्म चाहे रोटी के साथ खाइए चाहे चावल के साथ खाइए, ये आपको बहुत टेस्टी लगेगी। इसको खाने से हमको प्रोटीन मिलता है। अंडा हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। तो वीडियो पूरा वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।